इसी तो मार खा रहेगे दे लोग देखे ब्रम्मा जी की स्तुतिम और सिक्ष्ण भी बूलते हैं आम सर्वस प्रवर्तत है मैं ही सब को चलाने वाला यह जगत मैं ही संसार्चा चलाता हूं बाते हैं इतिमत्वाब जटे मां इसी को मानने वाला वयक्ति मेरा प्लजन कर सकता है अन्य नहीं देखिया इस्युर्य के अाबष्यकता है पक्ष्ण स्वह बता रहे इस मत को जो मानेगा कि संसार मुझसे निकला है और ये संसार को चलाने वाला मैं हूँ वो अपने आपको करता नहीं सोचेगा अत्य वो बुद्धिमान है कि भगवान की गृपा से जो मिला है तो उन जगत को चलाने वाले और मेरे सेरी को चलाने वाले स्वाम भगवान है इसलिए भगवान की सेवा में नियुकत होना चाहिए इसी को बुद्धिमानी बोलते हैं इसी को संसार में बुद्धिमान व्यक्ति बोलते हैं हाँ और बुद्धा भाव समनमिता कहते हैं समस्त भावना वो मुझे अरपन करता है हमरी जो भावनाएं हैं वो बिखरी पड़ी है जगत में इनको एकत्रित करके केवल किष्णे में ले जाने का जरत इसी को किष्णे भावना कहते हैं भावना किके यहीं इन अना प्रकार का भाव ढमान रेदेश में जागरी तो हुता है लेकिन वह भाव क्या है उसमें माया का भाव ही जागरी distintos पर किष्णे के बतीं बहुना जागरी तो होनी चाहिए लेकिन उनके अश्वरिय के बीना नहीं होता है इससे किता आध्यम आधी पिशना चकुरी ताकुल के अनुसाद अगर हम लोग शले वो कहते हैं कि कहते हैं कि जीवस्त्वाद्य एव सर्वस्तत्ता इश्वरम कहते हैं कि पूरुष्व जीवस्तत्त वो तो एक जीवात्मा भी पूरुष्व की रुप में रहता है ने नहीं इश्वरम आप इश्वर हैं तो कहते ठीक है नहीं सर्गे इंद्रय चंद्राद्य भूम और राजान आप इश्वरा उच्छंते आपाद दिवां क्या है माल ये बगवान कहें किemले इंद्रों को इश्वर बोला जाता है भूमी पर राजा को इश्वर नियंगता हैं तो कहते प्रकृत परन प्रकृति के अंदर गहते हैं आप तो प्रकृति से पर हैं आप आदि पुरुश है आप इश्वर है अर्तानियंता है और प्रकृति से पर भी है कैसे कि महम बले अंतर्यामी पुरुशा आप अंतर्यामी के रूप में भी अपने आपको स्थित रखते हैं न अलक्षम कहते हैं फिर भी आप लक्षित नहीं होते हैं अंतर्यामी के रूप में हैं और बहीर आप सर्वत्र व्यापते हैं बहार भी और अंदर भी लेकिन न लक्षश है समन्य लोग आपको नहीं जान सकते हैं कि इसको कहे रहे हैं तो कि यतें अंतर्यामी बुद्यादी प्रकाश लक्षेव कि कि केते हैं कि देखो समाइद आप्सक्षत के प्रकाश करने वाले यह अंतर यामी पर्मात्मा के रुप में क्या मैं वही हूँ क्या ना किम ब्रह्म क्या मैं ब्रह्म हूँ क्या आप जो बोल रही हैं तो बलते हैं अंतर बहीर अवस्तित हैं ब्रह्म होते हुए भी आप अंतर बहीर बहार अंतर सब जगह तो ब्रह्म वस्तु व्या है अस्ट्री का बात यह है कि आपकी व्याप्ति जिवों के अंदर बहार सब जगह होते हुए भी हमरे बतीजे के रूप में आप एक कुंतिजी किस्तुति है अद्बतुस्तुति है वो कहते हैं कि देखिए अब इसको अंतर बहीर कहने का अर्थ क्या है बहार भगवान की व्याप्ति की सुरूप में यह हमें समदना चाहिए हमारी समझ के लिए अभी उनकी व्याख्या और लेना बहुत आवश्चक है भगवान कैसे बहीर अवर्स्तित है श्रिमत भगवत गीता का तेरेवे अध्याय में यह भगवत विज्ञान को बड़ाबर लिखता है प्रॉपर लिखें किसने उनका विवेचन करते हैं चित्र और चित्र की किविश्ची में जिग्यासा किया जब अर्जुन ने आईए थोड़ा हम लोग भगवत गीता में चलते हैं क्योंकि जब तक हम लोग इसका पाठ नहीं लेंगे तब तक हमारी समझ में नहीं आएगा हम भगवत गीता में और तेरे वे अध्याई में इसका विवेचन भगवान अर्जुन की प्रस्न का उत्तर देते हुए कहते हैं वो कहते हैं कि अब मैं एक जानने योगित तत्व को तुमको बताता हूं जब वो क्या है तो बोलते हैं वो मेरा एक रूप है यह अर्जुन एक जानने योग्य तत्व को मैं बताता हूं जो गेई वस्तु है जो जानने योग्य वस्तु है जिन को जानकर के जीव मोक्ष को प्रापत होता है अमरत तो प्रापत करता है जीव का जन्म मरण तल जाता है ना क्याना अनादी मत बरम ब्रम्ह यह तेरे वेकर तेरे वस्तु है तेरा तेरा वो कहते अनादी जिनका आदी अंत नहीं है जिनका कोई ओठ छोट नहीं है अच्छा उनके विश्य में आप बता रहे हैं तो वस्तु क्या है तो बोले ब्रह्म अच्छा वो ब्रह्म है क्या इनको किसका अदार है तो बोलते मत्परम वो मेरे आधार में स्थित है मेरा आधार लेकर यह ब्रह्म वस्तु यह मेरी वस्तु है दिख्ये भगवान की कैसे व्यापति है उनको मैं समझा रहा हूं बड़ाबर समदना चाहिए थोड़े श्री में बोलता था कि यह की स्लोग होगा ज्यादा नहीं कि अगर हम समत्य नहीं चलेंगे तब हो गया कर लाना आचारी ती कि टिप्णी दे दिया तो वह कहते है अनानी मत्परम ब्रह्म मुझसे सतंत्र नहीं है कि मेरे कारण जिस ब्रह्म की स्थिति है न सत ना सत उच्चत है कहते हैं उन कार्य कारण से भी परे उस ब्रह्म है कार्य माने यह जगत कारण ने इस जगत जहां से उत्पर्ण होता है कारण से प्रकर्टी और यह जगत इन दोनों से पर वस्तु है वह वह हैं उनको और वो ब्रह्म क्या है ना बगवान सी कृष्ण की अंग कांती और जिसमें ये सारा जगत प्रकटित होता है आधार चाहिए जगत को कहां जगत तिकेगा उजचना कहां करेंगे जैसे हमारा आधार है पृत्वी पृत्वी है तो हम तिके हुए है एक नहीं और जल्चर जीव लेकिन जल कहां तिका पृत्री कहां तीकी हुए है सब कराया है किस लटक कराया कुछ लटके नहीं उनको आधार है लेकिन उनको आधार सट्टा को नहीं जानते शोकि ब्रह्म वस्तु देखना इंदियों से पड़े वस्तु है इस उनको देखने ही सकते हैं कृष्ट न उनके आधार के रूप में शरवत्र व्यापते हैं पुरे विश्व को पकड़ करके देए उनका आधार ब्रह्म के रूप में उसी ब्रह्म में यह अनंत कोटी ब्रह्मा नटिके हुए तो सक्ति और सक्तिमान में अबेद करते हुए इस वाक्य को कहा जा रहा है तो आध्य पुरुशम आप आध्य पुरुश है आप से इन सब का सुरुवात होता है और आप बहार अवस्तित होते हुए भी न लक्ष से आप लक्षित नहीं होते हैं आपको कोई देख नहीं सकता ह चुकि वस्तु की सत्व में ब्रह्म है सत्व समत्य ना उनका आधार के रूप में सत्व के रूप में ब्रह्म है कि संसार जो टीका है वो ब्रह्म में टीका है अब आधार खोजते हुए जाएं तो अंत में दिखाए पड़ेगा लटक रहा है सब कुछ आधार तो है नहीं क्यों कि वो जो जिनके आधारित इस सारी वस्तु ठीकी है वो आधार को लोग प्राकृति दस्ति से नहीं नहीं देख सकते वो ब्रह्म वस्तु है इसने कहते है कार्य कारनातीत जाश्त कारने प्रकृति इस संसार का और जगत प्रकृति का कार्य इनसे परे या ब्रह्म स्तीत है विजहना चक्रचुद्र रिधाकुर को आई ये तोड़ा और पाट करें इसकी टिपपनी बहुत सुन्दर है इस में परमार्मा सब्देने उचे दिये तत्र पर्थरम ब्रह्मम घ्यानम इति कहते हैं कि वो ब्रह्म दो प्रकार से के निर्विशिष और सविशिष क्रमेणा पहले विश्षिकार जिनका कोई रूप नहीं है वो भ्रह्म्हो और शढ़ट का अर्थ ये ब्रह्म का भी आधार जो है उनका एक सुन्दर रूप है कुंति मानार जी उस तत्व को अपने बटिजे के रूप में देख रही थी यह महान महिला है उनका महानत्व क्या है उनको अपना बटिजा नहीं देख रही है त्वामिश्वरम आप नियंता रहा अप नियंता है कैसे नियंता है कि सरोच नियंता के रूप में देख रही है ने को यहां भगवान भी अपने मुक्षे इसका वर्णन कर रहे हैं कहते मत्परम हमें पौर उत्कुष्ट आस्रियो यस्टत ब्रह्मनों ही पतिश्टाम आगे का भगवान कि यह ब्रह्म जो है उनकी पतिश्टा म का ना में हूं ब्रहावर ना सच ना Viya गाना दितो कि तो वस्तुमा रागां कि सत्व में भगवान एं क्योंकि उनकी सकती सक्ती और सक्तिमान में अर्वेत कर ते विएन सारी बातों को लिखते हैं और उसी बात को स्री भगवान उन वेद वाक्यों को बहुत सौट में समझाने के लिए इस सारी बात बोलते हैं अब वो आगे बताते हैं कि इस वह लोगा कला का स सुथि में लिखा है कि भगवान निराकार उनको लिखा घ्र वान के पास हमारे यह था हाथ पैड नहीं है उसका अर्थ यह नहीं है कि हाथ पैड बगएर भगवान है जो कि शुतिर जल्पती यह जहां जहां लिखा है कि ब्रह्म को हाथ नहीं है तो पकड़ता यह भी लिखा है हाथ ने तो कज़े पकड़ेगा उसका आपके जैसा हाथ नहीं है प्राकृत जो थोड़ा लकवा मारने से एकाद नस Blok होने से बाल जैसा फिर हाथ बारी हो जाएगा उटा नहीं पाएँगे ऐसा हाथ नहीं है जो हाथ سरवत्र व्याप्त है भगवान का हाथ सरवत्र व्याप्त है वो कहीं से भी अपने कोई भी भगवान का है क्यों कि प्रकुर्प की द्यान है हमारा से नहीं हैında प्रिध्य जलगनी वाज़िवाहां से बना है और इस प्रकुर्प उनके हद्धिक्स्तामें और तप भगवान का आठ है नहीं लुख बगवान अपने बत्व का प्रशा कहिने का अर्थ आप अदि पुरूश लोग अगे शेते करेंगे सर्वत दोति भोलते इसका अर्थ भागानिपने निर्वशिष मेह अध Está है नहीं होते हुए ये व्यक्ति विशेश लेकि उनके अंग दित्या है लगत दीन को प्रति अ कि और दे कहते हैं कि बीना पानी ग्रहननती और बीना पाद गच्छनती तो पैर के बगर चलता है और हाथ के बगर पकड़ता है शुतिर जलपती शुति ऐसा कहती है क्यों विचार करने पर पता चलता है कि सगुन साकार जो मत है वो सेश्ट है ऐसा बोलते हैं यह बताया गया है गंबी डूप से विचार करने पर इसके पास पहुंचा जा सकता है तो यह कुंति जी पहले से उनकुष्णत तत्व के ग्याता है क्योंकि रुश्मनियों के मुख से भगवान के विच्छी में खुब सुना था अपने पिताजी के पास पिताजी के गर में है वो खुब सुनी थी बात है परम ज्ञानी व्यक्तित्व है अधिक भगवान की उप्ति उनके साथ मिल रही है तो कहते हैं इस बगार भगवान सर्वत्ता पानिपादम तत सर्वत्त अभी मुक्कों अभी श्रीरों मुकमन सर्वत्त शुतिमनलों के सर्वम आवरित्तिष्टति यह जो ब्रह्म वस्तु है वो साब कुछ वस्तु को पूरे विश्वने अनंत कोटी ब्रह्मान को आवरित्त हो करके सब के निकट और सब से दूर सब जगव्यापत है तो वस्तु की सत्व में आप है कुंती जी कह रही है क्या अंतर बहीर अवस्तित हैं वो देख रही थी कि कैसे भगवान अंदर और बार है पड़मात्मा के भितर और वस्तु के रूप में बार स्थिती है चोंकि वस्तु की सत्व में जाएंगे तब पता चलेगा कि ये तो ब्रह्म वस्तु जिनका आधार को ले करके सभी वस्तु है और ब्रह्म की सक्ति से संसार चालू है और ब्रह्म को आधार है किष्ण का किष्ण प्रकुर्टी के साथ कभी सिद्धा संपर्क रखते ही नहीं है किष्ण के दे प्रकुर्टे परम वो सोचने मात्र से वो कार्य करना चालो करती है परस्टक नहीं होता है प्रकुर्टी का भगवान को उनके विचार मात्र से उनकार्य प्रारंबह होता है हम यह नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम इश्वर नहीं है हम विचारने के बाद हमें कार्य करना पड़ता है लेकिन भगवान के पास इतनी अचिंत सक्तिया है कि विचार आने से पहले वो सर्जन करके रखती है भगवान की अचिंत सक्ति क्या है रादारणी ये जानती है कि कृष्ण को क्या विचार आएगा उनके सुक के लिए वो दस विचार पहले से एरेंज करके रखती है दस-पंद्रा विचार यह भगवान है यह उनको सब्दों से कितना भी समझाने के बावजुद भी वो जब तक अनुभव नहीं होगा तब तक समझ में इसलिए अरे कृष्णा कयो कि हैं तो कुण्तिजी की रूप में बाएर कया हम अज्योंने मैं वन्सेश पर्टएश्य के रूप में बार खड़े हैं आक साथ युस्तिए मेरे पूत्र का उन्होंने रक्षा किया और गर्ब में परिक्षित का रक्षा किया तिस पर भी रत पर बैटे हुए है अस्चरी की बात है यह तो भगवत तत्व है कि वह हमारी चुलक बुद्धी में जाएगा नहीं इस सब बात है तिस पर भी जो भगवित किता सिमत भागवतम और जो सादु संत बोलते हैं उनको जानने वाले उनकी बात को मान करके गर कोई बजन करता है तो श्रीक कुंतिजी की तरह वह भगवान को देख लेगा हां आओ है यह तो बात है शद्डा के साथ जो सेवन होता है कि सारी बाते परम सत्वुस्त है लेकिन हमारा चीत्त ऐसे ना जहां सद्डा नहीं करने लाए ग council उदर सद्डा हो جाती है और जहां करने लाएक आखको यहे होगा करने पता नहीं है लोग बैठ और जहां नहीं सद्धा प्रकृति में प्रकृति वस्तुत है ही नहीं उसमें पर्फेक्ट सद्धा यह तो सामने हो रहा है ना आपकी इंदिया केवल प्रकृति मात्र को देख सकती है जो वस्तुत नहीं है है नहीं प्रकृति और उसका अर्थ हमेशा रहने वाला नहीं यह संसार लेकिन उसमें हमारा शाश्वत विचार है और इसले तो हम लोग परिश्यम करते हैं जैसे यहां हजारों साल जीना है कितनी विवस्ता करते हैं कि नहीं करते हैं अब विवस्ता हो गए रोटी कप्ड़ मकान मिलता रहेगा तो बस विवस्ता हो कि भजन करो ना उसका अर्थ क्या शाश्वत रहना है क्या यह जीव का सबाव शाश्वत है भगवान की तरह उनका मृत्यू नहीं है इससे वह विचारा एरेंज करता है ले कभी चेष्टा नहीं परिश्ति आती है उन्हों हर परिश्तिति में भगवान का बजन करना सुह यह इसी सकता है विव keeping सबत्नों को जानता है है जो कि इन सब के अधार किसका है कि परिष्थित का बढ़्लाव होता है तो छो बढ़िदा है इस्धा में अपनी इच्छा मिल क्यों नहीं चलेगा अगर तत्व के जानकार्व्यक्ति हो जाए तब भागवत विज्ञान को समद्ना चालू करें तब कुंती जी देख रही थी इन सारी बातों में और यहां कहते हैं शर्वत पानी पादम तत सर्वत शिर्वभी मुखम कहते हैं उस ब्रह्म का हाथ पैर क्य करके जब वह प्रकुर्ति इसमें स्थित होती है तो कार्यान भी दो होती है प्रकुर्ति जड़ है वो अपने से कारीया नहीं कर सकती यह ब्रह्म्वस्तु वियाप्त है और काल पूरुष की रूप में भगवान की सकती रहों Això को चलाने वाली अपने से जड़ पकृति क्या करेगी तक सब जगह हांक सब जगह मूख और सब जगह हाथ पेड़ वाला यह सब को अवरित हो करके सब वस्तु को व्याप्त करमें के स्थित होने वाला ब्रह्म वस्तु देखिए आगे आगे सुनिया और एक आश्चे जनक बा geoiseken की ऐत 씨 अवे आज्ची का को न नोस्के भगवीत्वी etcetera में भगवाने साड़ी समद्य रहे कहते सद ने इंड्रिय गुना वासम है ECश्च जिनको लेकर खुछित होती है अपने अपने काड़ी में लग औरकर आगैं का औरकर कज देखना का प्रकास क्या है सुन ला हां गुणा भासम हां कहते हैं कि इन्दियों के गुणों के प्रकाशक अर्तान उनको गती देने वाला ये ब्रह्म है भगवान है देखिए बाहर भी स्थित्य वस्तु के रूप में भीतर प्रमात्मा के रूप में हां कितनी सहायता हम भगवान से लेते हैं हम इसको सोते हैं सरवें इंद्री विवर्जितम और तथा भी कहते हैं कि उनके पास प्राक्रित इंद्रियों जैसे समय लोगों के पास होती है ऐसी नहीं है सबकी इंद्रियों को इंद्रियों के प्रकाशक होते हुए भी स्वयम बगएर इंद्री वाला है इंद्री विवर्जितम बगएर इंद्रियों का अर्थ प्राक्रित इंद्री जिनके पास नहीं ना असक्तम और सर्वत भुक्च एव कहते हैं कि वो अनास्तक्त होकर की सब का पालन करता है वो खुद अनास्तक्त है इस संसार का पालन भगवान करते हैं लेकिन उनमें कोई आ सकते नहीं हम लोग दो चार आदमी का पालन करते हैं न ये का इतकाम नहीं तो गाली चलू होता है यह रामी लोग का क्यों मैं पालन करना हूं, फानी का एक गलास मांगा गलास नइ आ posts ए हरा है, इसे हरामी का पालन निया करना है, फ़क्वान बलते हैं सबस find अर्णा हरामी तुह है। कि तेरा पालन करता हूं और तुम तो मेरा भजन कभी नहीं कर रहा है और दूसरे को अरह भ सबका पालन सब्तिки उन से हो दिखें तर मार्त्र has चिन्मई वस्तु का भोग करते हैं इसे कहते हैं कि यह भगवान के अश्वरिय इस अश्वरिय से कुंति महारान जी अउगत थी वह बड़ाबर जानती थी और भी सुनिये वह वस्तु के अब परमात्मा के विश्य में बताना चालू करते हैं कहते हैं बहिर अंतस्च भूतानाम अचरम जरम एवच्च जर और चेतन इन सभी जीवों के अंदर और भीतर जिनकी व्यापती है ना सुक्ष्मत तात अभिज्यम दुरुस्तम चांतिके चतता वह कहते हैं कि वह वस्तु अंदर बाहर होते हुए भी वह दूर से दूर है और नदिक से नदिक है पर्स पर विरोदी बाते हो रही है दूर से दूर अच्छा कैसे दूर से दूर जो लोग भजन सादन नहीं करते हैं उनके लिए दूर सु दूर जानेगा ही नहीं बगवान कौन है और जो सादन भजन करते हैं वो तो भीतर गर की वस्तु है ऐसा अंदर गर की भी नहीं अंदर सब कार्य को देखेगा कि इश्वर कैसे कार्य कर रहा है और मुझे कैसे पिरना कर रहा है और मेरा कौन-कौन कार्य यह करते है तब जाकर कि इश्वर से प्रेम होगा अन्यता कैसे कि सब बाते जाने वगर हम भगवान को प्रेम करने के लिए चले हैं तो चल निकले हैं समझ ल हाली निकलाज प्रेम करवा हाँ जब तक हम लोग इसको ठीक से नहीं दर्शन समझ में आएगा तब तक भगवत तत्व का ज्यान नहीं होगा और भगवत तत्व को जाने भीकर हमारा बजन चलता है इसलिए निद्रा आती है इसलिए सारा कुछ जंजट होता है है और सब्रहोड में भिक आलजस से आता है का यह का प्रोच अच्छा था यह जा आज में तो आईगा तो नहीं कि नहीं समझते हैं इसलिए के वह सुक्ष्म से सुक्ष्म वस्तू है दूर से दूर और नदिक से नदिक है भजन करने वाला वेक्ति कभी परमात्मवस्तु को दर्सन नहीं कर पाएगा अंतर बहीर अवस्तितम कुंती जी जी जो बोल रही है वह देख रही थी को भगवान का क्या आईश्वेद्या है कि उरत पर है इधर बैटे अंदर है पदार्त में इधर है इधर है आपको चारों और कुछने दिखाए पढ़ेंगे भजन नहीं करेंगे है लेकिन वो कैसे दिखाए पढ़ेंगे बगेर भजन अब गेर भजन यह होगा नहीं है यह कुंती जी स्रवन किर्टन बहुत किया था किष्ण के भी से में बार-बार सुनी थी है और बार-बार उनका किर्टन अभी उनका किर्टन हम लोग सुन रहे हैं एक नहीं वह बार बार कितना किये थे किस्टने के उन गुनों का गान देखिए 26 लोग में क्या गुनों